अब ओनिंग शरेंट देखिए टिग्योमेट्रिकल एक्वेशन से जो सोलूशन है एच्छे क्विश्चन हो गए तो सेवन्थ क्विश्चन में आपके पास क्या है आधा यह तो प्लस 3 को स्केर उकल टू फोर है तो इसिक्वेस atrás को आपने सौल जोल करना है तो को सबसे रटा है तो हुँगर होता है थार्ज यसमस्धान चलिएकस कालखको थी है को सब्सक्राइब चब्रकर यह थो जाएगा 3 और 4 शी rely में चला जाएगा sin square x की value आजाएगी 1 by 2 ये square है तो ये square बना लेंगे ये 1 by 2 का square form लगा देंगे sin square x is equal to ये sin क्या होगा 30 तो sin square pi by 6 तो sin square x is equal to sin square y इसको रिकेंगे sin pi by 6 का square x equal to n pi plus minus pi by 6 आजाएगा उसके बाद यह है इसको हम quadratic में इक्वेशन बढ़ाएंगे तो देखेगा अगर साइन को कोस में बदलते हैं तो यह तो रूट आएगा यह एंगल चेंज होगा इसलिए स्कोस को साइन में बदलेंगे तो कोस स्क्वेर एक्स को क्या लिखेंगे वन माइनस से साइन स्क्वेर एक्स टू के मल्टिप्लाई में आ जाएगा आगे यह उनकाई तू के साथ मल्टिप्लाई कर देंगे आपके पास यह आ जाएगा माइनस के निसान से मल्टिप्लाई कर देंगे तो आपके यह दो factor बन जाएंगे. या तो यह value 0 होगी यह value 0 होगी. अगर यह 0 हुए, तो sine X की value minus 3 आ जाएगी. और यह 0 हुए, तो sine X की value 1 by 2 आ जाएगी. अब sine x की value, max value कृती है? sine x की 1, minimum value क्या होती है? minus 1. तो sine x की value minus 3 possible है नहीं. तो sin x की value क्या आएगी 1 by 2 इसको हम लिखेंगे sin 30 sin x equal to sin y वड़ा form लगा के solve करके x की value निकाल नेगे उसके बाद question है next question आपके पास क्या आता है 4 cos x minus 3 sec x equal to 10 x तो इसको sin cos में change करेंगे साइन कोस में change करेंगे तो 4 cos x minus 3 upon में cos x equal to 10 cos by cos cos lcm लेंगे तो आपके पास यह आजाएगा अब फिर वही situation आगी पिछले question बड़े cos square x को sin square में बदलेंगे cos square x कितना हो जाएगा 1 minus sin square x आजाएगा तो cos square x की value यह put करतेंगे इंटो में 4 है आगे same to same sin x को इस side में ले जाएगे plus का है minus में आ जाएगा 0 4 से multiply कर देंगे minus से multiply कर देंगे तो यह आपके पास quadratic equation आ जाएगे अब इस quadratic equation को solve करते है factor इसके बढ़ेंगे नहीं जब इसके factor नहीं बढ़ेंगे तो हम दूसरा method apply करते है quadratic method तो quadratic method से equation को solve करेंगे तो यह quadratic method है तो आपके पास क्या होता है sin x is equal to minus b plus minus root of b square minus 4a से आप उन में 2a तो a की value 4 है b की value 1 है c की value minus 1 है यह इसके अंदर रख देंगे solve कर लेंगे आपके पास यह दो value आ जाएगे तो एक यह plus में आ जाएगी और एक यह minus में आ जाएगी तो sin x की यह value आगी और एक sin x की value यह आगी तो इसको हम क्या ले सकते हैं इसको भी sin की forum में लिखेंगे लेकिन हमें तो value 0, 30, 45, 60, 90 इन पे तो value याद है लेकिन आपके पास जो ratio number आ जाएगा तो यह value याद नहीं है लेकिन यह ज़रूर है कि यह दोनों की दोनों value minus 1 और 1 के बीच में लाई करेंगे तो किसी ना किसी angle के उपर sin की यह value आएगी तो वो angle हमने मान लिए alpha है तो sin x यह आपके पास sin alpha लिख देंगे और इसको लिख देंगे similarly sin a beta जहांपर alpha की value आपके पास क्या आजाएगा जब यह sin alpha है तो alpha की value sin inverse में आजाएगी ऐसे ही sin inverse में वो आजाएगी sin x equal to sin y का formula दोनों साइड में लगा देंगे तो आपका answer आजाएगा उसके बाद क्या कहता है अगर आपके पास sin और cos के अंदर linear है यह फिर वही फोरम आजाएगा आपके पास a sin x plus a b cos x is equal to c इस फोरम के आपके पास sin और cos के अंदर linear है कोई भी टिगनोमेटिकल equation दे रखी है तो इसका solution हम कैसे करेंगे जो sin x का coefficient है उसका square पलस में जो cos x का coefficient है उसका square अंदर दा root इतने से दोनों साइड में divide कर देंगे तो यहाँ पर देखते है, cos x का option क्या है, root 3, उसका square, plus में sin x का option क्या है, minus 1, उसका square under the root, तो आजएगा 3, plus 1, 4, 4 का root 2, तो दोनों side में 2 से multiply कर देंगे, तो यह आपके पास cos x है, इसको आपने cos की form में लिख देंगे, तो यह कितना होता है, cos pi by 6 into cos x, minus में, यह आपके पास 1 by 2 को, यह cos की form में लिखा है, तो इस sin की form में कितना हैगा, root 3 by 2 cos pi by 6 है, तो 1 by 2 sin pi by 6 आजएगा, into में sin x है, root 2 से root 2 cancel होकर, 1 by root 2 बच जाएगा, तो formula बन जाएगा, cos a, cos b, minus sin a, sin b, फोर्म ला जाएगा, cos of a plus b, तो यह बन जाएगा, a आपके पास यह है, b यह है, दोनों का एड़ कर देते हैं, तो इसको cos की form में लिखेंगे, cos pi by 4, तो cos x is equal to cos y बड़ा फोर्म लगा देंगे, तो x is equal to 2 n pi plus minus a y, तो आपके पास यह आजाएगा, तो x left hand side बड़ा एंगल, y right hand side बड़ा, तो इसको solve करके हम x की value निकाड़ेंगे, तो पलस का pi by 6 है, side में आकर minus का pi by 6 हाज जाएगा, यह आपके पास है, technometrical equations के solution के आपके पास है, exercise हो गई, उसके बाद जो पहले वाड़ी वीडियो थी, इसके अंदर आपके पास यह maximum और minimum value के कुछ questions आपको बताए थे, यह कुछ questions आपने solve करने हैं, बाकी और भी questions हैं, इन questions को मैं अगली वीडियो के अंदर बताऊंगा, और live classes के अंदर इनक रही को मैं ठोड़ी को खरी वीड एनके सोगी औरे स्थीर्एयों, भी सोगा केसी हता नितर इनके स्थीर्एयों, इंकी और धूरी थे आपको सिले इनके स्थास, कबाल सुछाने हैं, आपको सुलेंदे रही सथीर्एयों, एनक्डूरी दड़ीस, तुम envision के कौंडONA इनके